आपके अपने YouTube channel Udaan the fly पर आपका स्वागत है और आज इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से हम बीए द्वितीय वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र पर चर्चा करने जा रहे हैं। बीच में लगातार वीडियो आपको नहीं मिल पा रहे हैं और कुछ तकनीकी कारणों की वजह से ये समस्याएं आई, लेकिन अब लगभग समस्याओं का समाधान कर लिया गया है और अब लगातार आपको वीडियो मिलेंगे। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ से। और इससे पहले हम आपसे बात कर चुके थे श्रीगुप्त के बारे में और घटोत्कच के बारे में। श्रीगुप्त और घटोत्कच और इसी के साथ गुप्तों के बारे में यह जानकारी कि गुप्त किस वर्ण से संबंधित हैं, उनका मूल निवास स्थान कहाँ पर था, इस वंश का संस्थापक कौन था और वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है, इन सारे संदर्भों में आपसे बात हो चुकी है। तो आज हम बात कर रहे हैं चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में और यहाँ से जुड़ा हुआ एक प्रश्न आपसे अक्सर पूछा जाता है कि चंद्रगुप्त प्रथम तक गुप्त वंश के शासकों की उपलब्धियों पर प्रकाश डालिए। तो यहाँ जो प्रकाश की बात होगी तो वहाँ मूल रूप से हम श्रीगुप्त, घटोत्कच और चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में चर्चा करेंगे। चंद्रगुप्त प्रथम, जिसमें हम श्रीगुप्त और घटोत्कच के बारे में चर्चा कर चुके हैं और आज हम चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में चर्चा करेंगे। सामान्य तरीके से देखा जाए चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में तो चंद्रगुप्त प्रथम को गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है और आप देख रहे हैं वास्तविक संस्थापक कहे जाने के कई महत्वपूर्ण कारक भी हैं। जैसे आप देख रहे हैं इन्होंने गुप्त संवत चलाया, इन्होंने गुप्त साम्राज्य को स्थिरता और स्थायित्व प्रदान की, वैवाहिक संबंधों के माध्यम से देखा जाए गुप्त साम्राज्य को इन्होंने मजबूती प्रदान की, इन्होंने सिक्के चलाए और महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। बहुत ऐसे कारण थे जिसके कारण विद्वानों का यह मानना है कि गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम है। तो यहाँ हम देख रहे हैं जैसा पहले ही नंबर पर चंद्रगुप्त ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। किसकी उपाधि धारण की थी? महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। जबकि इससे पहले इस वंश में जो भी शासक हुए हैं उनको लेकर के विद्वानों में मतभेद रहा है, चाहे वो श्रीगुप्त हों या घटोत्कच हों, जो उन्होंने महाराज की उपाधि धारण की है। और महाराज की उपाधि धारण करना कहीं न कहीं विद्वानों का यह मानना रहा है इस संदर्भ में कि ये किसी न किसी शासक के अधीन कार्य करते थे, ये सामंत के रूप में कार्य करते थे, स्वतंत्र शासक के तौर पर कार्य नहीं करते थे। हालांकि इससे पहले के वीडियो में हम लोगों ने भी बात किया था कि वाकाटक वंश के ऐसे कई शासक हैं जिन्होंने महाराज की उपाधि धारण की, लेकिन समस्याएं क्या थी कि एक ही अभिलेख में और उसी वंश के राजा के लिए एक जगह महाराज की उपाधि धारण का धारण करना और एक जगह महाराजाधिराज की उपाधि धारण करना, यह तर्कसंगत प्रतीत नहीं हो रहा था। तो इसलिए विद्वानों ने यह माना कि संभवतः श्रीगुप्त और घटोत्कच उस काल के जो भी शासक थे उसके अधीन सामंत थे और रह कर के काम, सामंत रह कर के काम करते थे, लेकिन इस राज्य को पूर्ण रूप से स्वतंत्र कराने का श्रेय चंद्रगुप्त प्रथम को जाता है, जिन्होंने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। इसके अलावा आप देख रहे हैं <clears throat> लिच्छवियों के साथ वैवाहिक संबंध, लिच्छवियों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ और विवाह तो इन्होंने जरूर लिच्छवियों के साथ किया, लेकिन उसका बहुत सारा लाभ चंद्रगुप्त प्रथम को मिला। हालांकि इस विवाह को लेकर के भी बड़ा मतभेद है, क्योंकि आप जाग रहे हैं लिच्छवियों के साथ विवाह का जो हमें प्रमाण है वो समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति से मिलता है और चंद्रगुप्त ने कुमार देवी या कहा जाए रानी प्रकार के या शैली की स्वर्ण मुद्राएं भी जारी कराई थी। तो मुद्रा और प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति से हमें चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह लिच्छवियों के साथ हुआ था उसका प्रमाण प्राप्त होता है। लेकिन जहाँ विवाह से गुप्त साम्राज्य में स्थिरता और स्थायित्व आई, चंद्रगुप्त प्रथम को कहीं न कहीं एक राजनीतिक मजबूती मिली, लेकिन वहीं कई सारे विद्वान लिच्छवियों के साथ जो भी वैवाहिक संबंध था उसको लेकर के उनके अपने विभिन्न प्रकार के मत भी हैं। यहाँ तक है, कहा जाता है कि चंद्रगुप्त का जो पुत्र है समुद्रगुप्त, उसे लिच्छवी दौहित्र कहा जा रहा है, जिसका कहा जाए कि जो संबंध स्थापित करने का जो प्रयास अपने वंश से किया जाना चाहिए वो कहीं न कहीं अपने नाना के पक्ष से उसको संबोधित किया जा रहा है लिच्छवी दौहित्र के नाम से। तो ये सब ऐसा क्यों हुआ, इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं, और वाकई कुमार देवी प्रकार के यानी कहा जाए कि सिक्के में रानी का चित्रांकन का मिलना मतलब हमारे प्राचीन काल के किसी भी सिक्कों में देखने को नहीं मिलता और इस तरह के सिक्कों का प्रचलन हो रहा है, तो उसका क्या कारण हो सकता है, और वास्तव में गुप्तों की क्या इतनी हैसियत हो गई थी कि वो लिच्छवियों के साथ क्यों वैवाहिक संबंध स्थापित किए, क्या लिच्छवियों के साथ वैवाहिक स्तंभ संबंध स्थापित करने से गुप्त अपनी ऐतिहासिक जो परंपरा थी, चूँकि लिच्छवी बड़े प्राचीन काल के गणराज्यों से संबंधित थे और आप देखिए उनके साथ संबंध स्थापित करके अपनी प्राचीनता को ये सिद्ध करना चाहते थे या कुछ अन्य कारण है, इन सारे संदर्भों में विद्वानों ने भिन्न भिन्न प्रकार के मत व्यक्त किए हैं। तो हम लोग इस संदर्भ में यहाँ पर बात करते हैं एक एक करके। हम देख रहे हैं कि विद्वान है एलन महोदय। एलन महोदय का मानना है कि युद्ध में पराजित होने के कारण लिच्छवियों ने संधि की और संधि करने के बाद अपनी पुत्री कुमार देवी का विवाह चंद्रगुप्त प्रथम के साथ किया। इनका यह मानना है कि चंद्रगुप्त प्रथम और लिच्छवियों के बीच युद्ध हुआ और जिसमें चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवियों को पराजित कर दिया और पराजित करने के बाद इन्होंने संधि की और उस संधि के तहत इन्होंने अपनी पुत्री का विवाह चंद्रगुप्त प्रथम के साथ किया। ये किसका मानना है? एलन महोदय का। वहीं स्मिथ महोदय के अनुसार पाटलिपुत्र पर अधिकार कर इन्होंने विवाह किया। इनका कहने का मतलब यह है कि चंद्रगुप्त प्रथम ने पाटलिपुत्र पर अधिकार कर लिया था और अधिकार करने के पश्चात इन दोनों के बीच में संधि हुई और उस संधि में सबसे एक महत्वपूर्ण संधि थी वैवाहिक संधि, जिसके अंतर्गत कुमार देवी का विवाह चंद्रगुप्त प्रथम के साथ किया गया। वहीं बसाक महोदय के मानना है कि वैशाली पर विजय प्राप्त करने के बाद जो संधि हुई और इस संधि के उपरांत कुमार देवी का विवाह चंद्रगुप्त प्रथम के साथ किया गया। कोई पाटलिपुत्र के साथ कहता है, कोई वैशाली के साथ कह रहा है, लेकिन यहाँ यह दर्शाने का प्रयास किया जा रहा है कि इनके बीच में युद्ध जरूर हुए थे और उस युद्ध के बाद उसका जो परिणाम था वो गुप्त शासकों के पक्ष में था, अर्थात चंद्रगुप्त प्रथम के पक्ष में था। कुछ विद्वान कहते हैं कि घटोत्कच के समय युद्ध हुआ था जिसमें घटोत्कच विजित हुआ था, लेकिन ऐसा कोई प्रमाण हमें प्राप्त नहीं होता है कि घटोत्कच के समय में युद्ध हुआ और जिसमें उनकी विजय हुई। तो यहाँ हमें इस बात का ध्यान देना है कि जो बसाक के अनुसार है कि वैशाली पर विजय प्राप्त कर इन्होंने एक संधि की और जिसके तहत यह वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ। स्मिथ का अपना एक अलग मानना है और एलन महोदय का अलग मानना है, लेकिन कुछ तो जरूर हुआ होगा जिसके कारण वाकई यह स्थिति उत्पन्न हुई। तो इसमें देख रहे हैं कुछ विद्वान है, जैसे अल्तेकर महोदय का मानना है, अल्तेकर महोदय का मानना है कि दोनों सम्मिलित रूप से शासक थे। इनका कहने का मतलब है कि संभवतः इनके बीच में संधि हुई और सम्मिलित रूप से शासन करने के उपरांत यह है कि लिच्छवियों के पास कोई पुत्र नहीं था और उसकी पुत्री, उनके पास पुत्री ही थी, और जब वैवाहिक संबंध स्थापित हो गए तो दोनों इस क्षेत्र पर सम्मिलित रूप से शासन हुए, शासक किए, और उसका प्रतीक था वो सिक्का जिस पर कुमार देवी का भी चित्र है और चंद्रगुप्त प्रथम का भी चित्र है, और दोनों सम्मिलित रूप से इन्होंने शासन किया और शायद इसीलिए इन लोगों ने इस प्रकार के सिक्कों का प्रचलन कराया। तो इनका यह मानना है अल्तेकर महोदय का कि ये सिक्के यह बताते हैं कि इस अमुक क्षेत्रों पर लिच्छवी और गुप्तों ने दोनों मिलकर के शासन किए। वही वासुदेव शरण अग्रवाल का मानना है कि ये मुद्राएं गुप्तों वरन लिच्छवियों ने अपनी राजकुमारी के विवाह के स्मृति में चलाया था। इनका मानना है कि ऐसा कोई युद्ध वगैरह नहीं हुआ था, ना कोई ऐसी कोई बात थी। दरअसल इनका जब लिच्छवियों का विवाह गुप्तों के यहाँ हुआ या गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम के साथ कुमार देवी का विवाह आया, तो उसके उपलक्ष्य में लिच्छवियों ने कुछ सिक्के जारी कराए जो कुमार देवी प्रकार के सिक्के थे। विवाह की स्मृति में, विवाह की स्मृति में ये सिक्के जारी कराए गए थे। और ऐसा कई बार देखा जाता है, हम सामान्य विवाह में जाइए तो आप देखते हैं विवाह के दौरान आपको कुछ स्मृति चिन्ह भी दिए जाते हैं, उस पर बहुत सारे लड़की और लड़के का नाम भी अंकित होता है। और संभवतः हो सकता है कि इस प्रकार की पहल लिच्छवियों द्वारा उस दौर में की गई हो, लेकिन इस बात पर भी विद्वान सहमति व्यक्त नहीं करते हैं। कुछ कहते हैं कि संभवतः समुद्रगुप्त ने अपने उत्तराधिकार को दो रूपों में व्यक्त करने के लिए रानी प्रकार के सिक्के जारी कराए। अब देखिए यहाँ पर आया कि पहले तो बात आई कि चंद्रगुप्त प्रथम ने सिक्के जारी कराए थे, फिर बात आई कि लिच्छवियों ने सिक्के जारी कराए थे, और फिर बात यह आ गई कि समुद्रगुप्त ने अपने चूँकि लड़की के पक्ष का भी वह भी क्षेत्र इनका पूरा का पूरा जो भाग था इनको मिला और इनका अपना क्षेत्र था, तो दोनों के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करने के लिए इन्होंने जो सिक्का जारी कराया वो रानी प्रकार का सिक्का था। लेकिन ऐसा ये भी तर्कसंगत प्रतीत नहीं होता, कोई पुत्र अपने पिता के विवाह को इस तरीके से प्रदर्शित नहीं कर सकता है और उसमें साफ साफ लिखा हुआ शब्द भी अंकित है। तो ये भी बहुत ज़्यादा विद्वानों विद्वान इस मतलब इस तर्क को भी मानने के लिए तैयार नहीं हैं। तो कहने का मतलब हमें यहाँ है कि लिच्छवियों के साथ इन्होंने वैवाहिक संबंध स्थापित किए, लेकिन हमें भी यह समझ होनी चाहिए कि वाकई क्या रहा होगा। लेकिन अधिकांश विद्वान या मानते हैं कि संभवतः ये जो सिक्के थे ये समुद्रगुप्त के द्वारा चलाए गए थे, लेकिन उनमें से बहुत सारे विद्वान तर्क के माध्यम से या खंडन करते हैं कि चंद्रगुप्त प्रथम ने ही इस सिक्कों को चलवाया था और उन्हीं के समय में यह सिक्का था और इस सिक्के के पीछे यह था कि दोनों सम्मिलित रूप से शासन कर रहे थे और उसका प्रतिनिधित्व करने के लिए इस प्रकार के सिक्कों का उन्होंने प्रचलन कराया। आगे हम देखते हैं, तो हमने कहा था कि चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। छोटी अक्सर परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा जाता है कि गुप्त वंश का वह कौन सा प्रथम शासक था जिसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की, तो आपका उत्तर क्या होगा? चंद्रगुप्त प्रथम। दूसरा यह भी हो सकता है कि गुप्त वंश का वो कौन सा शासक था <clears throat> जिसने लिच्छवियों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए, तो इसमें भी आपका उत्तर होगा चंद्रगुप्त प्रथम। हो सकता है चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी का क्या नाम था, अन्य शासकों की पत्नियों को देते हुए एक विकल्प में कुमार देवी भी रहें, तो उसमें आपका उत्तर क्या होगा? कुमार देवी। इसी प्रकार से ये भी आता है कि गुप्त संवत का प्रचलन कब हुआ और किसके द्वारा कराया गया। अपने राजरोहण को यादगार बनाए रखने के लिए देख रहे हैं गुप्त संवत का प्रारंभ कराया गया और यह संवत का सबसे पहली बार प्रयोग मथुरा स्तंभ लेख में हुआ था, जिसमें तिथि इकसठ दी गई है। तो हम देख रहे हैं गुप्त संवत के बारे में।
प्राचीन भारत में गुप्त संवत एक महत्वपूर्ण संवत था और इसको चलाने का श्रेय चंद्रगुप्त प्रथम को जाता है। गुप्त संवत एक महत्वपूर्ण संवत था और देख रहे हैं इसका सर्वप्रथम प्रयोग बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने मथुरा स्तंभ लेख में किया गया है और देख रहे हैं जिसमें इस संवत की तिथि कितनी अंकित की गई है, इकसठ अंकित की गई है। ये हो सकता है प्रतियोगी परीक्षा के दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। भले से गुप्त संवत चलाने की शुरुआत देखा जाए चंद्रगुप्त प्रथम के समय तीन सौ उन्नीस बीस में माना जाता है, लेकिन इसका पहली बार प्रयोग मथुरा स्तंभ लेख में किया गया है और आप देख रहे हैं वहाँ पर तीन सौ उन्नीस प्लस इकसठ के जोड़ करके इसको परिभाषित किया गया है। आगे अलबरूनी के अनुसार गुप्त संवत का प्रारंभ शक संवत के 241 वर्ष बाद हुआ था। यह कहना है कि ये कैसे और क्या इसकी तिथि थी, इसको कैसे निकाला जाए, तो इस पर भी बहुत सारे तर्क वितर्क हैं, लेकिन अलबरूनी का जो स्टेटमेंट है वो कहीं ना कहीं इस गुप्त संवत को सबसे अधिक प्रमाणित करता है, क्योंकि उन्होंने स्पष्ट तरीके से लिखा है कि गुप्त संवत का प्रारंभ शक संवत के 241 वर्ष बाद हुआ था। इस प्रकार 78 शक संवत 241 बाद की बात है, तो ये कुल मिलाकर कितना हो गया 319। 319 में ही गुप्त संवत प्रारंभ हुआ। किसके अनुसार? अलबरूनी के अनुसार। तो हम बात देख रहे हैं कि अलबरूनी के अनुसार एक मानना है उनका कि गुप्त संवत का प्रारंभ शक संवत के 241 वर्ष बाद हुआ था और इस प्रकार हम 78 और 241 को जोड़ते हैं तो क्या 319 निकल के आता है। और विद्वानों का यह मानना भी है और अधिकांश विद्वान इस बात सहमत है कि जो गुप्त संवत की वास्तविक तिथि थी वह थी 319 ईस्वी। आगे हम देख रहे हैं चंद्रगुप्त का राज्य विस्तार। हम थोड़ा राज्य विस्तार के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। वायु पुराण के अनुसार गुप्त वंश या वंशज के लोग गंगा के किनारे किनारे प्रयाग, साकेत एवं मगध जनपदों का भोग करेंगे। देखिए वो कौन सा पुराण है जो हमें यह बताता है कि चंद्रगुप्त प्रथम या उनके वंशज के लोग प्रयाग, साकेत और मगध के जनपदों का भोग करेंगे, तो वह पुराण कौन सा है? वायु पुराण के अनुसार। ये बता दिया गया कि ये क्षेत्र है जिस पे स्पष्ट तरीके से गुप्त वंश के शासकों का शासन क्षेत्र था और हमने उससे पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि चंद्रगुप्त प्रथम ने कमोबेश उत्तर प्रदेश और बिहार के कुछ क्षेत्रों पर शासन किया। लेकिन गुप्त वंश में सर्वाधिक साम्राज्य को विस्तारित करने का श्रेय समुद्रगुप्त को जाता है, जबकि साम्राज्य को चरमोत्कर्ष पर पहुंचाने का श्रेय चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य को जाता है। तो यहाँ हम प्रारंभिक दौर में बात कर रहे हैं और प्रारंभिक दौर का जो प्रमाण मुझे प्राप्त हो रहा है वो वायु पुराण से प्राप्त हो रहा है, जिसके अनुसार बताया गया है कि गुप्त वंशज के जो लोग हैं, जो शासक हैं, वो प्रयाग, साकेत और मगध जनपदों का भोग करेंगे। कुछ विद्वान अभी कहते हैं कि कौशाम्बी के मध मघ है वंशीय राजा को पराजित कर पूर्वी उत्तर प्रदेश पर विजय प्राप्त की चंद्रगुप्त प्रथम ने। किसने प्राप्त की? चंद्रगुप्त प्रथम ने। चंद्रगुप्त प्रथम ने कौशाम्बी में देख रहे हैं तो कौशाम्बी के संदर्भ में ये बातें हैं। तो इस प्रकार से जो ये पूर्वी उत्तर प्रदेश का ये भाग है और बिहार का जो पश्चिमी क्षेत्र है, कमोबेश उन क्षेत्रों पर चंद्रगुप्त प्रथम का शासन था। आगे इनका साम्राज्य विस्तार यहीं तक ही है, बाकी कुछ विद्वानों के संदर्भ में किताबों में भी बातें कही गई है। तो यहाँ पर हमें जो सबसे ज़्यादा जो फोकस करना है चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में, वो उनके उपाधियों पर करना है, महाराजा धीराज की उपाधि पर करना है, उनके द्वारा चलवाए गए सिक्कों के संदर्भ में बात करनी है, गुप्त संवत के बारे में बात करनी है और यही नहीं उनके साम्राज्य विस्तार के बारे में भी बात करनी है। और इसके साथ ही हमें उनके वैवाहिक संबंधों के महत्व को दर्शाना है। आपको पता होगा हर्यक वंश के बारे में जब हम बात कर रहे थे, मगध के उत्कर्ष के बारे में चर्चा हो रही थी, तो वहाँ पर भी देख रहे हैं हर्यक वंश के शासक शासकों ने भी वैवाहिक संबंध स्थापित करके अपने वंश को स्थिरता और स्थायित्व प्रदान की। तो ये इतिहास गवाह है कि वैवाहिक संबंध अगर सही ढंग से हुए हैं तो कहीं न कहीं राज्य के विस्तार में, राज्य के शासन करने में और यही छोड़िए राज्य की सुरक्षा में वो अपनी महती भूमिका निभाते हैं। और इस भूमिका को हम चंद्रगुप्त प्रथम के शासनकाल में भी देख सकते हैं, जिन्होंने लिच्छवियों के साथ वैवाहिक संबंध को स्थापित करके अपने राज्य को मजबूती प्रदान करने का कार्य किए। और कुछ विद्वान इसकी आलोचना भी करते हैं, तो व्रात्य छत्ती के तौर पर उनकी बात भी करते हैं कि उनके साथ संबंधों को स्थापित करना बड़ा मतलब गौरव महसूस नहीं करना चाहिए था, उसमें हीनता का भाव दिखाई पड़ता है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि लिच्छवी लिच्छवियों का जो प्राचीनता है वो बड़ी मतलब प्राचीन है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास हमें ये देखने को मिलता है और उनके साथ वैवाहिक संबंध को स्थापित करते हुए उन्होंने ऐतिहासिक रूप से अपने आप को मजबूत बनाने का कार्य किया। तो ऐसे बहुत सारे बातें हैं जिसको आप पैराग्राफ पैराग्राफ तरीके से इसको लिख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच करके। लेकिन सबसे पहले आपको हमने बताया कि चंद्रगुप्त प्रथम, श्रीगुप्त और घटोत्कच के बारे में कहाँ से विवरण प्राप्त होते हैं, तो उनके स्रोत आपको लिखना है।
कैसे आपको स्रोत का पहला पैराग्राफ आपका स्रोत होना चाहिए, लेकिन जो दूसरे पैराग्राफ में आपको श्रीगुप्त के बारे में, तीसरे पैराग्राफ में घटोत्कच के बारे में और चौथे पैराग्राफ में चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में आपको लिखना है। अब चौथे में जब आएंगे तो उसमें भी आपका चौथे के बाद पांचवा पैराग्राफ हो सकता है महाराजा धीराज की उपाधि से हो जाए, छठा पैराग्राफ आपके सिक्कों से हो जाए, सिक्कों से हो जाए, सातवां हो सकता है लिच्छवियों के साथ वैवाहिक संबंध से हो जाए, आठवां हो सकता है कि आप साम्राज्य विस्तार को दर्शा दें और नौवां निष्कर्ष आप लिख दें। तो नौ पैराग्राफ मतलब आप अगर बढ़िया ढंग से लिखते हैं और थोड़ा सा भारत का मैप बना करके पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार का क्षेत्र दर्शाते हुए आप इस आंसर को लिखेंगे तो उम्मीद है कि आपको नंबर अच्छा मिलेगा। लेकिन हमने कहा कि यहाँ कोई भी बात ऐसे नहीं कही गई है, स्रोत के साथ कही गई है, तो स्रोतों के साथ अगर आप अपने उत्तर को लिखेंगे तब आपको नंबर अच्छा मिलेगा। आप जैसा देखिए अभी ये वायु पुराण में चर्चा हो रही है, मुद्राओं से जानकारी हो रही है और यही नहीं प्रयाग प्रशस्ति से चर्चा हो रही है, साहित्य ग्रंथों में चर्चा हो रही है। कम से कम हमें स्तूप के बारे में इससे पहले हमने आपसे बात किया था कि वंशावलियों की बात आ रही है और वंशावलियों में आपने खुद देखा था कि कुमार गुप्त के रहे हों, चंद्रगुप्त द्वितीय को हों, तो सोपिया स्तूप, सोपिया स्तंभ लेख के बारे में हो, तो इन सारे स्तंभों में गुप्त वंश के प्रारंभिक शासकों की चर्चा की गई है। तो वो कौन-कौन से अभिलेख हैं उनमें भी हमें थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। तो उन जो भी अभिलेख हैं उनको ज़रूर आप शामिल करें और कहीं ना कहीं प्रारंभिक दौर में ही बताने का प्रयास करें कि जो भी इनके बारे में सूचनाएं हैं वो कहीं ना कहीं साक्ष्यों के माध्यम से लिखे जा रहे हैं और बीच-बीच में उन साक्ष्यों के अनुसार, जैसे हमने वायु पुराण का भी जिक्र किया तो वायु पुराण के अनुसार ऐसा हो रहा है। गुप्त संवत की तिथि है तो हमने कहा कि मथुरा स्तंभ लेख में इसका पहली बार प्रयोग हुआ, तो उसको अंडरलाइन करके, तो इस अंडरलाइन करते हुए और जब सही बातों को आप लिखेंगे तो निश्चित तौर पर आपको नंबर अच्छे मिलेंगे। और मिलेंगे नहीं, मिला ही है, अभी अभी जस्ट रिजल्ट आया है, लोगों को 80% तक नंबर मिले हुए हैं। तो कहने का मतलब यह है कि आप सही ढंग से इतिहास लिखेंगे तो निश्चित तौर पर आपको नंबर अच्छे मिलेंगे। और फिर एक बार हम आपसे बता रहे हैं कि कुछ तकनीकी कारणों की वजह से ही ये दिक्कतें आई थी, लेकिन लगभग तकनीकी कारणों को अब दूर किया जा चुका है और अब निरंतर आपकी क्लासें चलेंगी। जल्दी ही मिलते हैं अपने हम नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।